नमस्कार दोस्तों, मैं राजकुमार thenua आज आपको बताऊंगा नेस्टेड if construct के बारे में। आपने हमारे पिछले लेक्चर में देखा था if construct, वो नॉर्मल था। अगर आप उसे नेस्टेड फॉर्म में यूज करना चाह रहे हैं तो किस तरीके से यूज करेंगे, आइए देखते हैं। तो इसके लिए बेसिकली सिंटैक्स इस तरीके से होगा कि आपने इफ लगाया, उसके बाद जो एक्सप्रेशन है उसे लिखा, उसके बाद फिर अगर ये कंडीशन ट्रू होती है तो यहाँ पर स्टेटमेंट से होंगे वो रन हो जाएंगे। अगर ये फॉल्स होती है तो ये अगेन फिर दूसरे इफ में एंटर कर जाएगा और वहां पर कंडीशन हम लगाएंगे, और फिर अगर ये ट्रू होगा तो जो स्टेटमेंट है वो रन हो जाएंगे। और उसके बाद फिर हमने ये एंड लगाया, ये पहला एंड होगा वो इसे क्लोज कर रहा होगा और जो दूसरा एंड है वो पहले वाले इफ को क्लोज कर रहा होगा। तो आइए देखते हैं प्रोग्राम की मदद से। तो देखिए प्रॉब्लम हमने पहले भी इसे कर चुके हैं इफ की मदद से, हम इसे नेस्टेड if की मदद से भी करने की कोशिश करेंगे। तो print the division corresponding to the marks enter by student. तो ये स्टूडेंट के मार्क्स हैं, उसके हिसाब से हमें डिवीजन बताना है उसका। तो नॉर्मल अगर हम इसे करते तो इस तरीके से हमने किया था, पिछले लेक्चर में भी आपने देखा था इसे, तो यहाँ पे देख सकते हैं दोबारा। तो मार्क्स हमने इनपुट कराया है, उसके बाद इफ हमने कंपेयर कर दिए कि marks greater than equal to 60 होते हैं तो प्रिंट हो जाए डिवीजन फर्स्ट, ठीक है ना, फर्स्ट डिवीजन। फिर एल्स if दूसरी कंडीशन आपने की, तीसरी, और इस तरीके से एल्स में आपने फिल कर दिया। ये तरीका था। अगर आप इसे नेस्टेड फैशन में करेंगे तो किस तरीके से करेंगे, यहाँ पर देखिए इफ यहाँ पर स्टार्ट हुआ है और लास्ट में क्लोज हुआ है, तो यहाँ पर सिर्फ एक अपने if statement use किया है। नेस्टेड if में ऑब्वियसली एक से ज्यादा if construct होंगे। तो देखते हैं, तो देखिए सबसे पहले आप क्या कर लेंगे, आपने मार्क्स को इनपुट करा लिया, उसके बाद आपने कंडीशन लिखी if marks greater than equal to 60 तो क्या हो जाएगा, F print F first division, ये हो जाएगा। अगर ये फॉल्स हो जाता है तो एल्स में जाना चाहिए, इफ के बाद सीधा एल्स आ गया। एल्स if जैसे आपने देखे थे पिछले लेक्चर्स में, तो एल्स if अगर कंडीशन है तो लिखना है, नहीं है तो एल्स लिखते हैं, if then else. Else में जाके फिर आपने एक कंडीशन लगा दी कि if marks greater than equal to 45 and marks less than 60 तो ये प्रिंट हो जाए सेकंड डिवीजन, ठीक है। अगर ये भी नहीं फॉलो हो रहा है तो इसके एल्स में हम जाएंगे, एल्स फिर हमने लगाया, ये इसका एल्स है, ये वाला पहले वाले का एल्स था, क्लियर है, इसके एल्स में जाएंगे। फिर यहाँ पर हमने एक और कंडीशन लिख दी if marks greater than equal to 30 and marks less than 45 तो थर्ड डिवीजन प्रिंट हो जाए, क्लियर है। अगर ये भी मीट नहीं करती है कंडीशन, ये ट्रू नहीं होता है, तो फिर इसके एल्स में जाएंगे और इसके एल्स में जाके फिर कंडीशन नहीं लिखना है, बिकॉज इसके लास्ट तो क्या था, फेल ही था, तो वही हमने प्रिंट कर दिया एफ प्रिंट एफ फेल, ये हो गया। तो यहाँ पर आप देखें कि आपने तीन if construct हैं वो ओपन कर दिए हैं, तीन इफ का यूज किया है। अब तीनों को आपको क्लोज करना होगा। तो सबसे पहले इसे क्लोज करेंगे, जो सबसे लास्ट में आपने लिखा है वो सबसे पहले क्लोज होगा, तो एक एंड आएगा, ये क्लोज हो गया, ठीक है, इस एंड से ये क्लोज हो जाएगा, क्लियर है, और ये तीसरा एंड आएगा उससे ये क्लोज हो जाएगा। तो इस तरीके से ये आपको तीन एंड लगाने होंगे। ये मैंने आगे पीछे लगा दिए हैं, जस्ट आपको समझ में आ जाए कि कौन सा कंस्ट्रक्ट कहां पर बंद हो रहा है, ठीक है ना। इन्हें आप एक सीक्वेंस में भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इससे थोड़ा समझ में आ जाता है, क्लियर है। तो यहाँ पर जो इफ है इसकी पहली लाइन ये है, इसके लिए स्टेटमेंट, बाकी एल्स में ये पूरा है, ये पूरा जो आ रहा है ये एल्स में आ रहा है, क्योंकि ये यहाँ स्टार्ट हो रहा है और यहाँ क्लोज हो रहा है, तो इसके एल्स में है ये पूरा, ठीक है। अगर इस इफ को देखें तो इस इफ में ये इसका स्टेटमेंट है, बाकी एल्स में ये पूरा जो है वो एल्स में हो गया।
ये सेक्शन है। इस देखिए इसमें देखें तो ये इसका इफ का हो गया, ये एल्स का हो गया, ठीक है ना। तो अंदर से बाहर की तरफ इस तरीके से जा रहे हैं, तो ये अप्रोच होती है। तो नेस्टेड इफ भी आई थिंक आप यूज कर सकते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ आपको नेस्टेड इफ construct समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप मेरे को मेल कर सकते हैं और मैं मेल आईडी matlabyrkt। I hope आपने इस लेक्चर को एंजॉय किया होगा। अगर ये आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और शेयर करें। Thank you.